ये मैं कहूँगा एक हिस्टोरिक मोमेंट है इंडिया के लिए, क्योंकि पहली बार है इस पेंडेमिक के दौरान कि एक ऐसी वैक्सीन जो इंडिया में डिज़ाइन करी गई, जो इंडिया में मैन्युफैक्चर होगी, ये WHO ने अप्रूव कर दी है। और इससे अब क्या होगा कि इंडियंस ज़्यादा आसानी से इंटरनेशनल ट्रैवल कर पाएंगे। यहाँ पर आप देख पाओगे WHO की ट्वीट है इस पर, WHO has granted emergency use listing, EUL कहते हैं इसको। आपने काफ़ी बार ये जो एक्रोनिम है ये देखा होगा कि हर वैक्सीन चाहती है कि जल्दी से जल्दी WHO का EUL मिल जाए। EUL का मतलब यही है emergency use listing to Covaxin, जो डेवलप करी है भारत बायोटेक ने, adding to the growing portfolio of vaccines. और इन्होंने यहाँ पर यह भी ऐड किया है कि प्रॉपरली इस वैक्सीन को जांचा परखा गया है WHO के टेक्निकल एडवाइजरी ग्रुप द्वारा। बहुत ही थॉरो इसकी रिसर्च करी है, क्योंकि देखो इंडिया में प्रेशर यहाँ पर यह था कि इससे पहले हमने एक पैंडेमिक के दौरान इस टाइप की वैक्सीन्स कभी विकसित करी नहीं है। पहली बार था इंडिया जब इस टाइप की वैक्सीन खुद ही बना रहा था। तो WHO ने कई बार पेपर्स मंगाए, कई बार यहाँ पर चेक किया कि इसके साइड इफेक्ट्स क्या है, इसकी एफिशिएंसी क्या है, और इन दी एंड इन्होंने यहाँ पर यह कहा कि इसकी दो डोज अगर एक आदमी लेता है with a interval of four weeks, तो ये काफ़ी ज़्यादा एक इफेक्टिव वैक्सीन है अगेंस्ट ऑल कोविड वेरिएंट्स। ना यहाँ पर मैं ये ऐड कर दूं कि रिसेंटली जो जी ट्वेंटी समिट हुआ है इटली में, उस दौरान ये फोटो सामने आई थी, पीएम मोदी यहाँ पर मिल रहे थे WHO के चीफ के साथ। अब लोगों ने यहाँ पर यह कहा कि इंडिया ने प्रेशर डाला WHO पे तो जाके अप्रूवल मिला है। देखो ऑब्वियसली प्रेशर डालने से अगर ऐसा होता तो कई वैक्सीन्स हैं बहुत ही पहले अप्रूव हो जाती। ऑब्वियसली WHO ने यहाँ पर थॉरली चेक किया है इस वैक्सीन को, covaxin के बारे में इन्होंने यहाँ पर कई डॉक्यूमेंट्स पब्लिश किए हैं, पीडीएफ शेयर करी है कि किस तरीके से WHO ने यहाँ पर इसको टेस्ट किया, थॉरो एनालिसिस किया तो जाके अप्रूवल मिला है। तो ये कहना देखिए गलत होगा कि इंडिया ने प्रेशर डाला WHO पर तो ये हमको अप्रूवल मिला है। अप्रूवल ऑफकोर्स मिला है वैक्सीन की क्रेडिबिलिटी के बेसिस पर। हाँ, आप ये कह सकते हैं।